मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। तो गोस्वामी तुलसीदास जी के कुछ चर्चित दोहे को आज आपको हम सुनाते हैं। राम नाम मणि दीप धरू, जीह दे हरि द्वार, तुलसी भीतर बाहर हूँ, जो चाह शिव जियार। तुलसीदास जी कहते हैं कि हे मनुष्य, यदि तुम भीतर और बाहर दोनों ओर उजाला चाहते हो तो मुख रूपी द्वार की जीभ रूपी देहली पर राम नाम रूपी मणिदीप को रखो। तुलसी नर का क्या बड़ा, समय बड़ा बलवान, अभी लालूटी गोपिया, वही अर्जुन वही बान। तुलसीदास जी कहते हैं कि समय बड़ा बलवान होता है, वो समय ही है जो व्यक्ति को छोटा या बड़ा बनाता है। जैसे एक बार जब महान धनुर्धर अर्जुन का समय खराब हुआ तो वह भीलों के हमले से गोपियों की रक्षा नहीं कर पाए। तुलसी मीठे बचन ते सुख उपजत चहुओर, अब बसीकरण एक मंत्र है, परिहरु बचन कठोर। तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचन सब और सुख फैलाते हैं। किसी को भी बस में करने का एक मंत्र होते हैं, इसलिए मानव को चाहिए कि कठोर वचन छोड़कर मीठा वचन बोलने का प्रयास करें। काम क्रोध मद लोभ की जो लव मन में खान, तौलो पंडित मूरखो तुलसी एक समान। तुलसीदास जी का कहना है कि जब तक व्यक्ति के मन में काम, गुस्सा, अहंकार और लालच भरे हुए होते हैं, तब तक एक ज्ञानी और मूर्ख व्यक्ति में कोई भेद नहीं रहता, दोनों एक जैसे ही हो जाते हैं।
नाम राम को कल्पतरु कलि कल्याण निवासु, अजो सिमरत भयो भांगते तुलसी तुलसीदासु। तुलसीदास जी का कहने का यह अर्थ है कि राम का नाम कल्प तरु यानी कि मनचाहा पदार्थ देने वाला और मुक्ति का घर है, जिसको स्मरण करने से भांग सा निकृष्ट तुलसीदास भी तुलसी के समान पवित्र हो गया। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।